आसमान में आए दिन आकाशीय घटना घटती रहती है, लेकिन इन्हें केवल वैज्ञानिक ही देख पाते हैं और इसका कारण यह है कि वैज्ञानिक 24 घंटे इन पर दूरबीन से अपनी निगाहें गड़ाए बैठे रहते हैं। लेकिन इस बार आसमान में कुछ ऐसा हुआ जिसको वैज्ञानिकों ने नहीं बल्कि आम इंसान ने अपनी आंखों से देखा और भौचक के रह गए। क्या यह धरती पर आने वाली किसी बड़ी आफत का संकेत है? पिछले कई दिनों से aliens और UFO के नजर आने के बाद आसमान में चांदी जैसी चमकती वस्तु उड़ती हुई नजर आई, जिसकी रोशनी दूर तक देखी जा रही थी। यह आकाशीय घटना UK में देखने को मिली। शाम को सूर्यास्त के बाद एक शख्स ने अपने कैमरे से इस चमकती चीज और उससे निकलने वाली रोशनी को कैद कर लिया। उस शख्स ने बताया कि उसने रात के आसमान में एक चांदी की वस्तु को उड़ते हुए देखा। फोटो कैप्चर करने वाले शख्स ने बताया कि वो सामान्य रोशनी नहीं थी। लोगों ने आशंका जताई कि हो सकता है कि ये एक आग का गोला हो जो पूरे Europe में तेजी से देखा गया हो। लिसेस्टर की सड़क से नॉर्थ इविंगटन के ईस्ट पार्क रोड पर यह तस्वीर ली गई थी। फोटो में ये रोशनी तेजी से दौड़ती हुई नजर आई और थोड़े ही समय में अचानक गायब भी हो गई। अब ये सवाल उठता है कि आखिर ये रोशनी क्या थी और पलक झपकते ही कहां गायब हो गई। फोटो रविवार 30 जनवरी को शाम 5 बजे ली गई थी, जो ठीक उसी समय की है जब ब्रिटेन में रात के आकाश में एक आग के गोले को धधकते हुए देखा गया था। जब ये रोशनी दिखी तो सूर्यास्त के बाद गहरी लालिमा जैसी नजर आई। वहीं इस रोशनी से आकाश के बीच से होकर गुजरने वाली चांदी की रेखा सी बन गई थी। बता दें कि शनिवार को UK समेत पूरे Europe में शाम को 100 से अधिक उल्कापिंड देखे जाने की सूचना मिली थी। यह घटना शाम 7 बजे के आसपास की थी। इसने पूरे आकाश में अपना रास्ता बना लिया था। इसकी रोशनी इतनी ज्यादा चमकदार थी कि इसका असर बहुत दूर तक था। एक शख्स ने इस तेज रोशनी को अपने कैमरे में कैद कर लिया। रोशनी अपने स्थान से करीब 28 किलोमीटर नीचे की तरफ जाती हुई नजर आई, मगर अंत में यह बताया गया कि संभवतः यह उल्कापिंड तो नहीं था। तो आखिर ये रोशनी क्या थी? इस पर रिसर्च अभी भी जारी है।